हलो हेलो वादिल सहाब वादिल सहाब मुझे एक बात पूछनी है क्या साइट रोयदा को घर ले आया पता नहीं जोरा मैं कल से घर नहीं गया क्यों क्या तुम भी घर पड़ने गई हूँ नहीं गई मैं क्यों क्या हूँ जाना पड़ा मुझे एक वज़ा थी जोरा भी तुम कहा हूँ यह नहीं बदा सकती करा कि अब पीछे बढ़े है तुम अके लिए शेहर में कहां जाओगी फिक्र ना करें मुझे काम मिल गया है और रहने के लिए जगा भी अपना खयाल अखना ठीक है सहीत मैंने सहीत को भी कॉल की थी उठाई नहीं क्यों नहीं उठाया मुझे भी हैरत है इसकी मैं सहीत से बात करके तुम्हें दुबारा कॉल करता हूँ ठीक है कह दीजेका उसे खुदाहाफिस जोहरा बेटा जल्दी से आके गिलास दोलो टाइम बिलकुल नहीं है जी अच्छा आज शुक्रिया बताएं कुछ पता चला अम्मी का क्या आप कुछ बोलेंगे क्या बोलू यह तादा नहीं किया बाबा मैं खसम खाशकता हूँ यह उन्हों बली उन्होंने कहा मैंने कुछ नहीं किया वो छूट बोल रहे हैं बाबा जब सुरं角 में Дाला था ताब भी यहीं बोला था उन्हों 국is नहीं मिल रही है वो गाइब हो गई है बाबो वो मेरी आखों में आखें डाल कर भी छूट बोल देते हैं मुझे पताएं आपने तो नहीं किया ना मेरे लोग तलाश कर रहे हैं तुमारी मा को अब ज्यादा परेशान मत हो वचा आप है सिर्फ आप है बाबा अगर आपने ना कहा होता तो अम्मी नहीं जाती कहां जा रहे हो अली मुझे अभी कहीं जाना है कुछ आप मुझे घुक मुझे एाफ आपने उना है कुछ आपने उना है कुछ आपने बादेताएं आपने राफने लिए जाताएं मुझे लग रहा था कि आप यहां नहीं आएंगे आपके मैसेज बढ़ने के बाद मैंने यह फैसला किया कि एक बार हमें जरूर मिल लेना चाहिए लेकिन आ गई क्यों मतलब है इसका आप मेरे बड़े भाई की वज़ा से हामला हुई रेस्टरांट आजाए बात करनी है उसी की वज़ा से आप हामला हुई थी ना जूट है यह सब कुछ सच है एसा कुछ भी नहीं है कुछ भी नहीं सिर्मा जूट मत बोलो मुझसे आखिर तुम्हारा एरादा क्या है अपने भाई के कातिल चाहिए मुझे तुमने ये मेसेज मुझे भेजाएं क्यों है पैसे चाहिए तुम्हें क्या ऐसा कुछ नहीं है तो फिर क्या चाहते हो क्या कोई और तरीका था आपको बिलाने का मैं जमाल को चाहती थी लेकिन में होमलों बिल्कुल नहीं थी समझे तो फिर क्यों आई है यहां तुम्होरी गलत वहीं दूर करने तुमने जो कुछ भी सुना है दो बिल्कुल गलत है सिर्मा देखो अगर तुम नहीं बताओगी कि मेरा भाई कैसे मरा तो फिर मैं जाकिर को बताओगा कि सच क्या है ऐसा कुछ है ही नहीं जारी हो यहां सममय समझे झाँ झादे